नमस्कार, स्वागत है आपका DRISHTI ias में। जैसा कि आपको पता है कि DRISHTI ias आपके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के डिस्कशन के एक सीरीज के साथ उपस्थित हुआ है इस बार, और इसमें हम लोग RAS में पिछले साल या प्रीवियस ईयर, मतलब कि पिछले साल जब जब भी एग्जाम हुए, जहां तक रिलेवेंट एग्जाम हुए, क्योंकि आपको पता है कि RAS का सिलेबस लगातार बदलता रहता है, कुछ परिवर्तन होते रहते हैं, तो बहुत पुराने क्वेश्चन पेपर का बहुत ज़्यादा महत्व नहीं रह जाता है। लेकिन जहां तक के क्वेश्चन पेपर हमारे लिए रिलेवेंट है, वहां तक के क्वेश्चन पेपर का डिस्कशन हम लोग कर रहे हैं आपके लिए। इससे दो तीन फायदे हो, हो सकते हैं और दो तीन फायदे आपको होने चाहिए, जो हमारा उद्देश्य है। एक तो उद्देश्य ये है कि जो क्वेश्चन पूछे गए हैं आपको समझ में आए कि कहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं। दूसरा, किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं ताकि हम उन्हीं एरियाज पर ज्यादा फोकस करें। जैसे कि आ, राजस्थान का भूगोल पढ़ना है आपको, अगर भूगोल की हम लोग बात करें तो भारत का भूगोल पढ़ना है और विश्व का भूगोल पढ़ना है, तो हमें किस रेशो में, किस अनुपात में कहाँ पर फोकस करना चाहिए और किस तरीके का फोकस करना चाहिए, कहाँ पर कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कहाँ पर फैक्ट के से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यह बात। और तीसरा कि कोई क्वेश्चन पूछा क्यों जाता है। कभी-कभी किसी क्वेश्चन के पूछे जाने के पीछे कुछ न कुछ कारण रहता होगा, तो कारण क्या हो सकता है, क्यों वो क्वेश्चन पूछा जा रहा है, इत्यादि इत्यादि पर्सपेक्टिव को समझने में आपको जरूर मदद मिलेगी। अन्यथा जब पेपर हो ही चुका है और आपको पता है कि 2018, 2016 इस तरह के सीरीज के भी प्रश्नों को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, तो जिन्होंने ये क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट किए होंगे, जिन्होंने ये एग्जाम दिया होगा, अब उनके रिजल्ट में कोई परिवर्तन तो होने वाला नहीं है। तो एक जो आगे आने वाले समय में स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं RAS की और जो परीक्षा देने की तैयारी कर रहे हैं, अपीयर होने जा रहे हैं, उनको एक मदद मिल जाए। और एक हमारा जो उद्देश्य है इस क्वेश्चन को करवाने का, कि कई बार हमें ऑप्शन पता न होते हुए भी या सही ऑप्शन पता न होते हुए भी हम लोग प्रीलिम्स के क्वेश्चन में स्मार्टली सही आंसर का पता लगा लेते हैं। सही आंसर पता नहीं है लेकिन सही आंसर का पता लगा लेते हैं। तो वह स्मार्टनेस का प्रयोग भी कभी-कभी आपको प्रीलिम्स क्वालिफाई करवा सकता है, एग्जाम क्वालिफाई करवा सकता है, एसडीएम बनवा सकता है। तो इसी उद्देश्य के साथ हम लोग ये सीरीज लेकर आपके साथ आए हैं। उस कड़ी में आज हम डिस्कस कर रहे हैं RAS 2018 में भूगोल, इकोलॉजी यानी कि भूगोल और पर्यावरण खंड से जितने क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, उन सभी प्रश्नों को हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। तो आइए एक एक करके इसकी शुरुआत करते हैं।
सबसे पहला क्वेश्चन है, सूची वन व सूची दो को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर चुनिए। मतलब एक तरफ जिले दिए हुए हैं और एक तरफ उन जिलों के पर्वत दिए हुए हैं और आपसे कहा गया है कि आप इनको मैच करिए कि किस जिले का कौन सा पर्वत होगा, और इसके आधार पर फिर यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, इन ऑप्शन में से सही ऑप्शन का चयन करना है। तो देखिए, पहला है जालौर, जिलों की बात करें तो फिर जयपुर, फिर अलवर, फिर सीकर, और दूसरी तरफ जो पर्वत दिए हुए हैं बरवाड़ा, झालोरा, रघुनाथगढ़ और भानगढ़। अब देखिए, मान लेते हैं कि हमें नहीं पता कि कौन सा पर्वत कहाँ है, हमें नहीं पता है या सारे पर्वतों के बारे में जानकारी हमें नहीं है, हम ये मान के चलते हैं। तो फिर इस क्वेश्चन को कैसे करें जिस स्मार्टनेस की बात कर रहे हैं हम लोग। इसमें से एक पर्वत तो मुझे लगता है कि हर व्यक्ति को, चाहे वह राजस्थान से है या राजस्थान से नहीं है, अगर थोड़ा बहुत भी उसका इंटरेस्ट घूमने फिरने में रहता होगा, जानने में रहता होगा, सीखने में रहता होगा, तो उसको भानगढ़ जरूर पता होता है। और भानगढ़ है अलवर में, यानी कि सी का जो विकल्प होगा वो चौथा होगा, सी का विकल्प चौथा होगा। तो देखते हैं, बाकी हमें मान लेते हैं कि नहीं पता है, तो देखते हैं कि क्या इससे हमारा कुछ काम बनेगा। सी का चौथा, और सी का चौथा केवल एक ही ऐसा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर एक। तो हमारा क्वेश्चन यहीं पे सही हो गया, अब कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है। बाकी अपनी तसल्ली के लिए आप चाहें तो सबको मिला लीजिए, आप खुश हो जाइए। जैसे जालौर में जालोरा है, जयपुर में बरवाड़ा है, सीकर में रघुनाथगढ़ है, इस तरह से आप इसको मिला सकते हैं। अदरवाइज केवल अलवर और भानगढ़ के मैचिंग से भी आपका आंसर निकल जाता है और ऑप्शन ए एक सही हो जाता है। दूसरा है, निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियां राजस्थान में विंध्यन पर्वत श्रेणियों का विस्तार है? कौन सी पहाड़ियां राजस्थान में विंध्यन पर्वत श्रेणियों का विस्तार है? विंध्यन आपको पता ही होगा कि जो अगर ये राजस्थान का हिस्सा है, मान लेते हैं कि ये राजस्थान का हिस्सा है, तो विंध्यन इस इलाके में है, पूर्वी भाग में है। तो जो भी पहाड़ी इसका विस्तार होगी पूरब की तरफ ही होगी। यहाँ पे अरावली है, ये आपको पता होना चाहिए। तो अरावली के पूरब में ही विंध्यन पर्वत का विस्तार पाया जाएगा, अगर पाया जाएगा तो। डोरा पर्वत, मुकुंदरा पहाड़ियां, अलवर पर्वत, गिरवा पर्वत, ये सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। तो आपको अगर पता है तो ठीक है, डायरेक्ट आंसर तो इसका वैसे मुकुंदरा पहाड़ी है, वरना जो डोरा पहाड़ी है, डोरा पहाड़ी है, डोरा पर्वत है, यह है जालौर में।
जालौर में यह डोरा पर्वत स्थित है। और जालौर कहां पे स्थित है? जालौर यहां पर स्थित है, इस इलाके में स्थित है जालौर। तो मुकुंदरा विंध्यन पहाड़ी का विस्तार तो जालौर हो नहीं सकता है। अलवर पर्वत अलवर में होगा, यहाँ पे। गिरवा पर्वत, गिरवा पर्वत उदयपुर में स्थित है, तो ये उदयपुर और उदयपुर है इस जगह पे। तो उदयपुर यानी कि गिरवा पर्वत और डोरा पर्वत ऑप्शन नहीं होगा, कहीं भी ऑप्शन नहीं होगा, कंफ्यूजन हो सकता है आपको अलवर पर्वत और मुकुंदरा पहाड़ी में। तो अलवर पर्वत नहीं है ऑप्शन, ऑप्शन है इसका मुकुंदरा पहाड़ी। अगला ऑप्शन है निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। फिर से सुमेलित करने वाला आपसे क्वेश्चन पूछा गया है और उसके बाद पूछा गया है कि सुमेलित करने के बाद सही कूट का प्रयोग करते हुए उत्तर चुनिए। क्वेश्चन का उद्देश्य यही है। एक तरफ सिंचाई परियोजनाएं दी हुई हैं और दूसरी तरफ लाभान्वित जिले दिए हुए हैं। और ध्यान रखिएगा कि ये 2018 के प्रश्न पत्र को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, 2021 में कर रहे हैं। तो कई बच्चे ऐसे होंगे जो अभी अभी 18, 19, 20 साल, 21 साल के हुए होंगे, तो उनके लिए कुछ ये परियोजनाएं ये भी हो सकती हैं, आज भी रिलेवेंट हैं, आज भी इनसे प्रश्न पूछे जाते हैं, लेकिन उस समय कुछ और रिलेवेंट थी, नई नई खबरें थी, तो यहाँ से प्रश्न पूछे गए, है ना। सिंचाई, कृषि, अपवाह क्षेत्र, ये सिलेबस में आपके पढ़ने हैं, उसी सिलेबस के पार्ट से ये सारे क्वेश्चन पूछे गए। तो पहला है सिद्धमुख परियोजना, दूसरा है नर्मदा परियोजना, तीसरा है जवाई परियोजना और चौथा है जाखम परियोजना। देखिए जो सिद्धमुख परियोजना है, सिद्धमुख या नर्मदा परियोजना या जवाई परियोजना या जाखम परियोजना, ये परियोजना का मतलब क्या है? परियोजना का मतलब मोटे अर्थों में, मोटे अर्थों में एक बांध होता है, एक डैम होता है, और उस बांध से सिंचाई के लिए पानी की व्यवस्था की जाती है, उसी को परियोजना या प्रोजेक्ट का नाम दिया जाता है। जो सिद्धमुख परियोजना है, इससे लाभान्वित होने, यह उत्तरी पश्चिमी राजस्थान में आ, लाभ देता है, तो इस परियोजना से लाभान्वित जिले जो है वो हनुमानगढ़ और चूरू हो जाएंगे। नर्मदा परियोजना से जालौर और बाड़मेर, जवाई परियोजना और जाखम परियोजना, ये दो चीजें आपके लिए जाननी जरूरी है। तो जवाई परियोजना से जालौर और जाखम परियोजना से उदयपुर और प्रतापगढ़, जाखम परियोजना से उदयपुर और प्रतापगढ़ जिले लाभान्वित होते हैं। तो इस तरीके से इसका विकल्प हो जाएगा कि ए का चौथा, बी का पहला, ए का चौथा, बी का पहला। देखिए ये ऑप्शन ए में भी है, ऑप्शन तीन में भी है।
ए का चौथा ऑप्शन एक में भी है, ए का चौथा ऑप्शन तीन में भी है, बी का पहला ऑप्शन ए में भी है, बी का पहला ऑप्शन तीन में भी है। तो यानी कि तीसरे ऑप्शन की तरफ हमें चलना पड़ेगा। यहां पर केवल एक ऑप्शन के पता होने से काम नहीं चल रहा है। ऑप्शन सी का दूसरा, ऑप्शन सी का दूसरा ये वाला, तो हमारे लिए ऑप्शन एक इसका सही जवाब हो जाता है। तो ये सिंचाई परियोजनाओं से संबंधित प्रश्न आपसे पूछा गया है या पूछे गए। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। राजस्थान में मई जून महीनों में उत्पन्न होने वाली धूल भरी आंधियों के लिए उत्तरदायी है। कुछ स्थानों पर संवहनीय धाराओं की उत्पत्ति, अरावली पहाड़ियां दक्षिण पश्चिम हवाओं के समानांतर है, अति तीव्रगामी पूर्वी हवाओं की उत्पत्ति, ए अ एवं स, दूसरा अ ब एवं स, तीसरा अ एवं ब और चौथा केवल अ। क्वेश्चन पूछा है कि मई जून में धूल भरी आंधी क्यों उत्पन्न होती है, क्वेश्चन ये पूछा गया। ये किस तरह का क्वेश्चन है? अब देखो, जो राजस्थान में करते रहते हैं ना, फैक्ट पूछता है, फैक्ट पूछता है, ये यूपीएससी के लेवल का क्वेश्चन है और उस कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। अगर इस तरह के क्वेश्चन आप कर पा रहे हैं तो यकीन मानिए कि आपका स्तर यूपीएससी से कम कहीं नहीं है, बहुत शानदार स्तर है आप। धूल भरी आंधी क्यों चलती है? तो आपको पता होना चाहिए कि धूल भरी आंधी का मतलब होता है कि बहुत तेजी से चलने वाली गर्म हवाएं, और बहुत तेजी से जब चलती हैं तो आसपास की धूल मिट्टियों को अपने साथ मिला लेती हैं, जिससे उनका स्वरूप धूल भरी आंधियों के रूप में हो जाता है। तो उसके लिए लो प्रेशर का होना जरूरी है। इसी लो प्रेशर के इर्द गिर्द से आने वाली हवाएं धूल भरी आंधियों के रूप में हमें दिखाई देती हैं। इसी तरीके से हवाएं आती। अब ये लो प्रेशर क्यों बनता है? क्योंकि टेम्परेचर ज्यादा होना चाहिए, और जब टेम्परेचर ज्यादा होता है तो संवहनीय धाराओं की उत्पत्ति हो जाती है। जैसे सतह पर जैसे ही टेम्परेचर ज्यादा होगा, यहां से हवा गर्म होकर ऊपर की तरफ उठनी शुरू हो जाएगी, यहां पर लो प्रेशर बन जाएगा, और लो प्रेशर बनने के कारण चारों तरफ से आने वाली हवाएं धूल भरी आंधियों के रूप में चलना शुरू हो जाती है। तो ये वाला ऑप्शन तो हमारा ठीक है, कुछ स्थानों पर संवहनीय धाराओं की उत्पत्ति। अरावली पहाड़ियां दक्षिण पश्चिम हवाओं के समानांतर है, यह कोई कारण नहीं है जिसकी वजह से हम लोग कह सकें कि धूल भरी आंधी आती। अति तीव्रगामी पूर्वी हवाओं की उत्पत्ति, यह भी कोई कारण नहीं हो सकता। तो यहां पर ऑप्शन हो जाएगा केवल अ। निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं? संगमरमर विकास एवं संरक्षण नियमावली 2002, राजस्थान खनिज नीति 2015, जिला खनिज फाउंडेशन ट्रस्ट नियमावली 2016, राजस्थान अप्रधान खनिज रियायत नियमावली संशोधित मई 2016 तक। अब इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, बहुत सारे कुट दिए हुए हैं, और इन कुटों में से सही जवाब का चयन करना है हमें, है ना। तो देखिए यह क्वेश्चन कहां से है? यह है खनिज एवं खनिज नीति से। आपको पता है कि खनिजों के मामले में राजस्थान देश के सबसे संपन्न राज्यों में से एक है और कुछ कुछ मामलों में तो नंबर एक है और कुछ मामलों में नंबर दो है, यही है। तो राजस्थान के खनिज न केवल राजस्थान के लिए बल्कि पूरे देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और उसी महत्व को दर्शाते हुए क्वेश्चन पूछा गया है। और इसमें से बहुत सारे नियम, नियमावली, यह एक तरह का फैक्चुअल भी क्वेश्चन है, एक तरह का एनालिटिकल भी क्वेश्चन है। जब आप खनिजों को पढ़ते हैं तो उनसे संबंधित नीतियों को पढ़ना जरूरी है, उसी पर आधारित क्वेश्चन है। और जितने भी ये चार विकल्प दिए हुए हैं, ये चारों विकल्प दरअसल आपके सही हैं, तो ऑप्शन चार हो जाएगा ये सही, ये सभी। देखिए फिर से खनिजों पर आधारित क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से खनिजों का राजस्थान लगभग अकेला, लगभग यहाँ पे शब्द है, लगभग अकेला उत्पादक राज्य है। अगर लगभग नहीं होता तो विकल्प कुछ और हो जाते, लगभग है तो सही ऑप्शन हमारा कुछ और हो जाएगा। तो लगभग में सीसा और जस्ता आपको पता है कि राजस्थान की बपौती है। सीसा और जस्ता के मामले में इसका कोई आ, मतलब होड़ नहीं है या दूर दूर तक कोई कंपटीशन इसमें नहीं है। ताम्रअयस्क, तांबा, तांबा देखो बहुत जगह पाया जाता है, छोटा नागपुर पठार में भी पाया जाता है, उसके अलावा भी जहां जहां धात्विक खनिज पाए जाते हैं तांबा के पाए जाने की संभावना वहां रहती। तो राजस्थान तांबे में इकलौता या वर्चस्व वाला राज्य नहीं है। तो बी वाला जो ब ऑप्शन है, जिस जिस ऑप्शन में, वो तो गलत हो जाएंगे ऑलरेडी, यानी कि हमारा ऑप्शन दो और तीन तो नहीं होगा। अब रह गया एक और चार, और एक चार में भी केवल हमें पता होना चाहिए कि अगर द के बारे में हम कंफर्म हैं, द के बारे में, तो हम बता सकते हैं कि ऑप्शन सही होगा या गलत होगा। तो देखो सेलेनाइट में भी राजस्थान का लगभग वर्चस्व है और वोलेस्टोनाइट में तो है ही है। तो सेलेनाइट में होते ही जब हमें ये केवल पता हो कि सेलेनाइट में इसका एक छत्र अधिकार है, ऑप्शन द सही है और ऑप्शन द के साथ साथ हमारा ऑप्शन चार सही हो जाएगा। यानी कि सीसा और जस्ता में एकाधिकार है, वोलेस्टोनाइट में एकाधिकार है और सेलेनाइट में एकाधिकार है, तो इसलिए अ, स और द, अ, स और द ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, मैंने कहा कि 2018 के बारे में हम लोग क्वेश्चन ये डिस्कस कर रहे हैं, तो अगला जो क्वेश्चन पूछा गया है वो 2017-18 के संबंध में ही पूछा गया है कि 2017-18 या दिसंबर 2017 तक में राजस्थान के कौन से क्षेत्र से सर्वाधिक कच्चे तेल का उत्पादन प्राप्त हुआ है। अब उस समय जो राजस्थान आ, की तैयारी कर रहे होंगे या जिन स्टूडेंट्स ने राजस्थान की परीक्षा दी होगी उन्होंने इसको करंट अफेयर्स के रूप में पढ़ा होगा। तो आज के लिए यह करंट अफेयर नहीं है, लेकिन उस समय के लिए करंट अफेयर मतलब कि आपको तत्कालीन समाचारों पर भी निगाह रखनी होती है।
और इसमें जो ऑप्शन दिया हुआ है Bikaner Nagaur basin, Jaisalmer basin, Barmer Sanchore basin, इनमें से कोई नहीं। उस समय ऑप्शन था ये बाड़मेर सांचोर बेसिन। अब देखिए जनगणना से क्वेश्चन पूछा गया है। जनगणना 2011 के अनुसार क्रमशः भारत एवं राजस्थान की नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत क्या है। अब यहां पर भारत और राजस्थान की जनसंख्या की तुलना करते हुए प्रश्न पूछा गया, यानी कि जब आप पढ़ें तो केवल डेटा ही नहीं पढ़ना है, बल्कि आपको डेटा के साथ साथ उनका कंपैरिजन, और उसी को हम लोग एनालिसिस कहते हैं कि कोई ट्रेंड कैसे बढ़ रहा है, कोई ट्रेंड कैसे घट रहा है, किसकी तुलना में क्या स्थिति है, एक्स की तुलना में वाई की क्या स्थिति है, इन सब चीजों को समझते हुए यानी कि रुक रुक कर सोच सोच कर पढ़ाई करनी पड़ेगी। भागते हुए पढ़ने से ये सब क्वेश्चन सॉल्व होने वाले नहीं। कई लोगों को लगता होगा फैक्चुअल क्वेश्चन, फैक्चुअल नहीं है, एनालिटिकल क्वेश्चन है, ठीक है। और यह एनालिसिस अगर आपको पता होगा तो ये इस क्वेश्चन के ऑप्शन को आप दे देंगे, मतलब कि ऑप्शन आप ढूंढ लेंगे, निकाल लेंगे। देखिए भारत और राजस्थान के अनुसार नगरी, नगरीय जनसंख्या यानी कि शहरी जनसंख्या, और शहरी जनसंख्या भारत में ज्यादा है, मतलब ओवरऑल अगर भारत की जनसंख्या को देखा जाए तो नगरीय जनसंख्या ज्यादा है राजस्थान की तुलना में। तो पहले हम लोग ऑप्शन पे आ जाते हैं कि भारत में 24% और राजस्थान में 31%, तो भारत में कम तो नहीं होगा, ये ऑप्शन हमारा गलत हो गया, हमें नहीं पता सही क्या होगा, लेकिन ये ऑप्शन गलत हो गया। दूसरा है 34 और 24%, ये हो सकता है सही हो, इसको हम कुछ कह नहीं सकते। तीसरा है 31 और 34%, ये गलत हो जाएगा, ये ऑप्शन हमारा सही नहीं होगा। चौथा है 31 और 24%। अब दो ऑप्शन बाकी रह गया। तो भारत में आपको पता है कि लगभग 30% जनसंख्या नगरों में निवास करती है और लगभग 30 के नजदीक का ऑप्शन है 31.15, तो ये वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा 31.15 2011 के अनुसार, और लगभग 25% जनसंख्या राजस्थान की नगरों में निवास करती है। निम्नलिखित में से राजस्थान में कौन कौन से महत्वपूर्ण खनिज आधारित उद्योग उद्योग हैं? अब ये उद्योग से क्वेश्चन पूछा गया है और पूछा गया है कि खनिज आधारित उद्योग, इसका मतलब क्या हो गया कि उद्योग कुछ ऐसे भी होते होंगे जो खनिज आधारित नहीं होते होंगे, जिनमें खनिज की कोई आवश्यकता नहीं होती होगी, जिनमें खनिजों की कोई भूमिका इस तरह से नहीं हो कि वो प्रभावित करें उद्योगों की स्थापना को, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन ये पूछा गया है। ये भी एक कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, अंडरस्टैंडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन, फैक्चुअल क्वेश्चन नहीं है, ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। तो खनिज पर आधारित उद्योग देखिए, जस्ता गलन उद्योग के लिए जस्ता चाहिए और जस्ता एक खनिज है, ठीक है, तो ये जस्ता एक खनिज आधारित उद्योग हो जाएगा। सीमेंट के लिए भी हमें कुछ खनिज चाहिए, चूना पत्थर, सीमेंट के लिए चाहिए होता है, जिप्सम सीमेंट के लिए चाहिए होता है, और ये सब खनिज हैं तो ये भी खनिज आधारित उद्योग हो जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग जो होते हैं, जहां पर टीवी, मोबाइल ये सब बनाए जाते हैं, उनमें खनिज की जरूरत नहीं पड़ती, खनिज की डायरेक्ट जरूरत नहीं पड़ती, तो इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग हमारे खनिज आधारित उद्योग नहीं होते। संगमरमर उद्योग, संगमरमर खुद ही खनिज है, ठीक है, तो ऑप्शन अ, ब और द जिसमें भी होगा वो सही हो जाएगा। अ, ब और द, ये ऑप्शन नंबर तीन ये सही हो जाएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के किन जिलों में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का प्रतिशत उनकी कुल जनसंख्या में न्यूनतम है? यह देखो, अब इसको फैक्चुअल क्वेश्चन भी आप मान सकते हैं, इसको मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन भी आप मान सकते हैं, और इसको अगर किसी ने इंटरेस्ट से पढ़ाई की होगी तो उसके लिए ये एक अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन भी हो जाता है। मतलब इसमें कंसेप्ट भी है, कंसेप्ट भी है, कंसेप्ट ऐसा नहीं है कि कंसेप्ट नहीं है, लेकिन इतने गहरे कंसेप्ट में आपको जाने की जरूरत नहीं है कि किसी जिले में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या कम है तो क्यों है, है ना। तो ये इसका जो सीधा सा अगर ऑप्शन बता दें तो ऑप्शन तो आपको पता ही होगा कि बीकानेर और नागौर है। बीकानेर में 2011 के अनुसार 0.3 प्रतिशत अनुसूचित जनजाति है और नागौर में 0.31 परसेंट अनुसूचित जनजाति है। लेकिन जरूरी नहीं है कि आपसे हमेशा ऐसा ही पूछा जाएगा, आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है। तो ये एक इंडिकेशन है कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति और जाति और जनजाति में भी जनजाति की जनसंख्या को ठीक से तैयार करना चाहिए। चूरू में, चूरू इसमें ऑप्शन एक दिया हुआ है, चूरू में जो अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या है वह है point six percent, point six percent है। झुंझुनू में लगभग दो प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है अनुसूचित जनजातियों की, 1.95 परसेंट या 1.96 परसेंट। अब एग्जैक्ट एग्जैक्ट पॉइंट वाला डेटा मुझे याद नहीं आ रहा है, लेकिन यही है कुछ 1.95 या 1.96 परसेंट। धौलपुर में लगभग पांच प्रतिशत की जनसंख्या निवास करती है। इस तरीके से बीकानेर और नागौर की तुलना में हर जगह अधिक जनसंख्या निवास करती है, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा बीकानेर और नागौर। पचपदरा बाड़मेर में प्रस्तावित ऑयल रिफाइनरी किसका संयुक्त उपक्रम है या ज्वाइंट वेंचर है? ओएनजीसीएल एवं भारत सरकार, ऑयल एवं राजस्थान सरकार, एचपीसीएल एवं भारत सरकार, एचपीसीएल एवं राजस्थान सरकार। तो एचपीसीएल एवं राजस्थान सरकार का यह संयुक्त उपक्रम।
कौन सा सुमेलित नहीं है? एक तरफ जिला दिया हुआ है और दूसरी तरफ उसके शुभंकर दिए हुए हैं। शुभंकर मतलब कि मस्कट्स जो होते हैं, राजस्थान के 33 जिलों के लिए 33 शुभंकरों को असाइन किया, मतलब वो क्या कहते हैं उसको, डिक्लेयर किया गया है, घोषित किया गया है। और हर जिले का अपना एक शुभंकर है। भीलवाड़ा के लिए मोर है, तो ये ऑप्शन ठीक है। चूरू के लिए कृष्ण मृग, काला मृग है, ये भी ठीक है। सवाई माधोपुर के लिए शेर और जैसलमेर के लिए गोडावण, जो आपका राजकीय पक्षी भी है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के नाम से जिसको जाना जाता है, ये भी ठीक है। सवाई माधोपुर वाला जो है ना, शेर ना होके यह बाघ होगा, बाघ। सवाई माधोपुर, सरिस्का, ये सब बाघों के लिए जाने जाते हैं, शेर के लिए नहीं जाने जाते, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। सवाई, तो पूछा क्या है कि कौन सा सुमेलित नहीं है, तो सवाई माधोपुर सुमेलित नहीं है, क्योंकि यहां पर बाघ होना चाहिए और शेर दिया हुआ है। निम्न में से किस ताप विद्युत परियोजना की प्रतिस्थापित विद्युत क्षमता सर्वाधिक है? अब इसमें मात्रा कई लोग याद कर लेते हैं या, या मात्रा याद करने लगते हैं, तो मात्रा याद करने वाला क्वेश्चन नहीं है ये। केवल जब आप ऐसे प्रश्नों को पढ़ें या ऐसे टॉपिक को पढ़ें तो अरेंज कर लीजिए टॉप के वन टू थ्री और बॉटम के वन टू थ्री, क्योंकि मात्रा इसमें पूछा नहीं गया है। सिर्फ ये पूछा गया है कि सबसे अधिक क्षमता किसकी है। तो अगर टॉप टू बॉटम आपको तीन चार प्रोजेक्ट याद होंगे तो वहां से ये ऑप्शन आप आराम से हो जाएगा। कई लोग याद करने लगते हैं कि सूरतगढ़ का है 1500 मेगावाट, है ना, मतलब याद करने के पीछे पड़ने लगते हैं, तो ये सब याद नहीं करना है। छबड़ा का है 600, काली सिंध का 1200, कोटा का 1240, है ना, इस तरह के डेटा वो लोग याद करने लगते हैं। ये सब डेटा याद करने के चक्कर मत पड़िए। सूरतगढ़ सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है और यही ऑप्शन आपका हो जाएगा। निम्न में से कौन सा राजस्थान का तेल क्षेत्र नहीं है? तेल क्षेत्र ऑयल, तो ऐश्वर्या भी है, मंगला भी है, सरस्वती भी है, गंगा नहीं है। ऑप्शन हो जाएगा गंगा। राजस्थान की निम्न झीलों में से कौन सी झील राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम नेशनल लेक कंजर्वेशन प्रोग्राम के अंतर्गत नहीं आती है? नहीं आती है पूछा गया है, ये नहीं पूछा गया कि आती है, ये पूछा गया है कि कौन सी झील नहीं आती है। तो इसमें जैसे अब तो इन प्रोग्राम्स को आपस में कंबाइन कर दिया गया। पहले दो प्रोग्राम चलते थे, नेशनल वेटलैंड कंजर्वेशन प्रोग्राम और नेशनल लेक कंजर्वेशन प्रोग्राम। अब दोनों को कंबाइन करके वाटर कंजर्वेशन प्रोग्राम के नाम से चलाया जा रहा है। तो जाहिर सी बात है कि अब ये एनएलसीपी या राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम आगे की परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण नहीं रह गया। इसमें जो ऑप्शन हमें चूज करना है वो ऑप्शन तो सीधा सीधा देखो स्वरूप सागर झील हो जाएगा।
लेकिन और बाकी झीलों के बारे में भी थोड़ी बहुत जानकारी आपको होनी चाहिए, जैसे फतेह सागर झील। फतेह सागर झील कहाँ पे है? उदयपुर में है और इसको जयसिंह ने बनवाया था, राजा जयसिंह के द्वारा इसका निर्माण किया गया था, यानी कि मानव निर्मित है या कृत्रिम झील है, कृत्रिम झील का उदाहरण है, राइट। नक्की झील, आपको पता है कि नक्की झील को कंसीडर किया जाता है काल्डेरा लेक के रूप में, और कई लोगों का मानना है कि देवताओं के नाखून से बना हुआ यह झील है और राजस्थान की सबसे गहरी झील भी है ये नक्की झील, जो माउंट आबू पर स्थित है। तो इसको भी एनएलसीपी में इंक्लूड किया गया था, इसको भी किया गया था, इसको भी किया गया है। स्वरूप सागर झील भी एक कृत्रिम झील का उदाहरण है, मतलब कि मानव निर्मित झील का उदाहरण है, स्वरूप सिंह जी के द्वारा बनाया गया, उदयपुर में स्थित यह झील है। और अन्ना सागर झील अजमेर में स्थित है। तो इन चारों में से स्वरूप सागर को एनएलसीपी में कंसीडर नहीं किया गया। राजस्थान में पहली बार निम्न में से किस परियोजना में फव्वारा सिंचाई व्यवस्था को अनिवार्य किया गया है? फव्वारा सिंचाई का मतलब होता है कि जैसे जैसे पानी की कमी होती चली जा रही है तो सरकार, समाज हमारा इस तरह प्रयासरत है कि पानी का हम यूज मिनिमम करें, पानी की इफिशियंसी को बढ़ाएं, उसकी दक्षता को बढ़ाने पर हम लोग काम करें। और उसी कड़ी में, उसी कड़ी में फव्वारा सिंचाई, टपक सिंचाई, बूंद सिंचाई इत्यादि इत्यादि सारी चीजें लेकर आ रही है सरकार, या तकनीकों के माध्यम से हम लोग खेतों में लेके आ रहे हैं। उसी में पूछा गया फव्वारा सिंचाई को अनिवार्य किया गया, कंपलसरी किया गया है। बरवन परियोजना नहीं, धौलपुर लिफ्ट परियोजना नहीं, चकली परियोजना भी नहीं, नर्मदा परियोजना में इसको कंसीडर किया गया था, जिससे जालौर और बाड़मेर का जो जिला था उसको फायदा मिलने वाला। राष्ट्रीय बीजीएम मसाला अनुसंधान केंद्र, ये बहुत फैक्चुअल क्वेश्चन है, डुमाड़ा अजमेर में स्थित। तो अब तक के जो क्वेश्चन थे वो सारे थे राजस्थान के भूगोल से पूछे हुए क्वेश्चन। अब जो क्वेश्चन है यहाँ पर हम लोगों ने कैटेगराइज कर दिया इसको, और भारत के भूगोल के बारे में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सब क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, कौन सी पर्वतीय चोटी पूर्वी घाट में अवस्थित नहीं है? पूर्वी घाट पश्चिमी घाट का मतलब आपको पता ही होगा, पूरब की तरफ जो पर्वत है उसको पूर्वी घाट कहते हैं और पश्चिमी किनारे पर जो पर्वत है उसको पश्चिमी घाट कहते हैं। ये दोनों पर्वत जहां पर मिल जाते हैं उसको नीलगिरी कहते हैं। नीलगिरी में पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट आपस में मिल जाते हैं, और पश्चिमी घाट में नीलगिरी के अलावा एक सलहेर नाम की चोटी भी है, सलहेर नाम की पहाड़ियां भी हैं। तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन हो सकता है। पूछा है पूर्वी घाट में अवस्थित नहीं है।
पहला है गलीकोंडा, सलहेर, सिंकरामगट्टा और है मादुगुला कोंडा। देखो कोंडा, गोंडा, गट्टा ये सब आए ना, ये सब आंध्र प्रदेश की भाषा है, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, और ये सब है पूर्वी भाग में, तमिलनाडु है ना, ये सब है पूर्वी भाग में। तो ये सब तो पूर्वी भाग में है ही, कोंडा, गट्टा, कोंडा। सलहेर जो है वो पश्चिमी घाट का हिस्सा है, पूर्वी घाट का हिस्सा नहीं है। और वही पूछा गया है कि कौन अवस्थित नहीं है। अगला ऑप्शन है कौन सा सुमेलित नहीं है। देखिए कई तरह की कृषि होती है, कई तरह की खेती होती है और इन सब खेती को अलग अलग नाम से जाना जाता है। उसमें से एक खेती होती है जहां पर जंगलों को काट के और जंगल साफ करके खेती की जाती है और फिर वहां पर जब उत्पादकता कम हो जाती है तो लोग उसको छोड़कर कहीं और चले जाते हैं, अपना ट्रांसफर कर लेते हैं, अपने आप को स्थानांतरित कर लेते हैं, फिर दूसरे जगह के जंगल को काटते हैं और फिर वहां पर जाकर खेती बाड़ी करते हैं दो चार दस साल, फिर वहां से चले जाते हैं। तो इसको कहते हैं स्थानांतरणशील कृषि, शिफ्टिंग फार्मिंग या शिफ्टिंग एग्रीकल्चर कहा जाता है। और इस शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को दुनिया भर में अलग अलग नामों से जाना जाता है। भारत में भी इसको स्थानांतरणशील कृषि के नाम से जाना जाता है, पूर्वी उत्तर पूर्वी के राज्यों में झूम कृषि के नाम से जाना जाता है। तो भारत के अलग अलग राज्य में भी इसके अलग अलग नाम हैं और उन्हीं नाम से ये क्वेश्चन पूछा गया है कि पोंडू उड़ीसा में, माशा हिमाचल प्रदेश में, पूनम केरल में, झूम असम में। इसमें पूछा गया है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो देखो पोंडू उड़ीसा में कहा जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और उड़ीसा में पोंडू के अलावा ब्रिंगा के नाम से भी इसको जा, जाना जाता है, ब्रिंगा। पूनम केरल में भी कहा, केरल में कहा जाता है, ठीक है, तो ये ऑप्शन भी ठीक है, ये भी मैचिंग इसकी ठीक है। झूम उत्तर पूर्वी भारत में हमने बताया ही आपको, तो कहा ही जाता है। माशा जो नाम है वो हिमाचल प्रदेश में नहीं है, हिमाचल प्रदेश में इसको खिल के नाम से जाना जाता है, खिल होना चाहिए, मासा नहीं होना चाहिए। तो कौन सा सुमेलित नहीं है? ये सुमेलित नहीं है। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सही उत्तर का चयन नीचे दिए गए कोड से कीजिए। भारत में संरक्षित क्षेत्र और दूसरी तरफ दिया है कि उनकी संख्या कितनी है भारत में। तो संरक्षित क्षेत्र का मतलब होता है जहां पर जीव जंतुओं का जैव विविधता का संरक्षण किया जाता है। कंजर्वेशन रिजर्व, ये कम्युनिटी रिजर्व, इसको कहते हैं कम्युनिटी रिजर्व, इसको कहते हैं कंजर्वेशन रिजर्व। एक है नेशनल पार्क, एक है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, और दूसरी तरफ उनकी संख्या दी हुई है। अब इसमें अगर आपको बहुत सारी चीजें पता नहीं भी हो, सारी चीजें नहीं भी पता हो, तो दो चीजें तो आपको पता होंगी ही। एक तो राष्ट्रीय पार्क।
सौ के आसपास है। आपको एग्जैक्ट नंबर भी नहीं पता है तो सौ के आसपास है, एक सौ तीन है, एक सौ चार है, एक सौ पांच है कि एक सौ छह, आपको नहीं पता, लेकिन सौ के आसपास है ये तो जानकारी होगी आपको। और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पांच सौ चौवालीस की साढ़े पांच सौ के आसपास है। इन दोनों के आधार पर कोशिश करके देखते हैं कि आंसर निकल पाता है कि नहीं। यानी कि सी का पहला और डी का तीसरा, तो सी का पहला और डी का तीसरा, ऐसा एक ही विकल्प है, विकल्प नंबर एक। तो सामुदायिक रिजर्व छियालीस है, कंजर्वेशन रिजर्व छिहत्तर है। हमें नहीं भी पता है दोनों बातें, हो सकता है ये छोटी छोटी इंफॉर्मेशन हमें नहीं पता हो, लेकिन नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी तो हर कोई जानता ही, उस आधार पर यह क्वेश्चन आप कर सकते हैं। यह भी स्मार्टनेस का खेल है। भारत सरकार ने वर्ष 2022 तक कितनी सौर ऊर्जा क्षमता हासिल करने का लक्ष्य रखा है? ध्यान रखना है 2018 में यह प्रश्न पूछा गया था और वहां पर लक्ष्य है हमारा 100 गीगावाट सौर ऊर्जा से प्राप्त करने की कोशिश हम लोगों की रहेगी, ऐसा हम लोगों ने कहा था। और ऐसा क्यों कहा था? ऐसा इसलिए कहा था कि हम अब क्लीन एनर्जी की तरफ, स्वच्छ ऊर्जा की तरफ अग्रसर हो रहे हैं, ताकि जलवायु परिवर्तन के दुष्प्रभावों को मिटिगेट किया जा सके, कम से कम किया जा सके। तो भारत के भूगोल से यही प्रश्न थे। विश्व के भूगोल से जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उन क्वेश्चनों में एक पर्वत शिखर को मैच करना है उनके देशों से। Elbrus, Kilimanjaro, Mount Cook, McKinley. मैं ये मान के चल रहा हूं कि आपको किलीमंजारो तो जरूर ही पता होगा कि अफ्रीका के तंजानिया में है ना, तो ऑप्शन बी का ऑप्शन हो जाएगा तीन। अगर आपको कुछ भी नहीं पता है तो, वैसे तो अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, जैसे कि माउंट कुक है न्यूजीलैंड में, अल्ब्रुस रूस में, मैकिनले संयुक्त राज्य अमेरिका में, तो इसके आधार पर आप अपना ऑप्शन का चयन कर सकते हैं। यानी कि ए का चौथा, बी का तीसरा, सी का पहला। देख लेते हैं, ए का चौथा, बी का तीसरा, सी का पहला, डी का दूसरा, ये वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। कौन सा सुमेलित नहीं है? एक तरफ इंडस्ट्रियल एरिया दिया हुआ है, इंडस्ट्रियल रीजन दिया हुआ है जो कि आपके सिलेबस में पढ़ना है, सिलेबस में मेंशन है, और दूसरी तरफ देशों के नाम दिए हुए हैं कि ये सब किस देश में है, और पूछा है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो रूर प्रदेश आपको पता है जर्मनी में है, भारत में इसी के नाम के आधार पर छोटा नागपुर को भारत का रूर प्रदेश कहा गया है या कहा जाता है, ठीक है। तो यह जर्मनी में है। दक्षिणी न्यू इंग्लैंड कहां पे है? यूनाइटेड किंगडम, देखते हैं है या नहीं है। पो घाटी इटली में है, इटली की नदी है, प्रसिद्ध नदी है पो घाटी। कांटो का मैदान जापान में, यह भी ठीक है। जो दक्षिणी न्यू इंग्लैंड है, साउथ न्यू इंग्लैंड, यह यूएसए में है, ना कि यूके में, ये अमेरिका में है। नाम है इंग्लैंड इसका, क्योंकि अंग्रेज गए थे तो नाम रख दिया, लेकिन है यह यूएसए में, और आपको ये पढ़ना है, ये तो बहुत महत्वपूर्ण एरिया है, तो ऑप्शन हो जाएगा हमारा दो।
अगला है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर का चयन कीजिए। एक तरफ नहरों का नाम दिया हुआ है, दूसरी तरफ उनकी विशेषताएं दी हुई हैं कि ये नहरें किस किस को जोड़ती हैं। यह भी विश्व भूगोल और विश्व के प्राकृतिक भूगोल का प्रश्न है, फिजिकल ज्योग्राफी का क्वेश्चन है। कील नहर, सू नहर, पनामा नहर, स्वेज नहर, इनमें अगर दो नहरों के नाम भी आपको पता होगा तो भी आपका विकल्प निकल के आ जाएगा। जैसे मान लेते हैं सू नहर, इसको जरूर स्टूडेंट पढ़ते हैं और सुपीरियर झील को ह्यूरॉन झील से जोड़ने वाली ये नहर हो जाती है। तो बी का चौथा, देखिए ऐसा विकल्प एक ही है, एक ही ऑप्शन के पता होने से आपका निकल के आ जाता है। बाकी अगर आप चाहें तो मिला सकते हैं। पनामा आपको पता है कि अमेरिका में स्थित है, उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका के बीच में स्थित है। तो अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ने का काम करती है। स्वेज नहर भूमध्य सागर से लाल सागर को जोड़ने का काम करती है। तो कील नहर एल्ब एस्चुरी, एस्चुरी का मतलब कि एल्ब एक नदी है, उसका एस्चुरी बनता है, ज्वारनद मुख बनता है, उससे बाल्टिक सागर को जोड़ने का काम करती है, यूरोप में स्थित है। तो इस तरह से आप चारों पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो एक भी पता है कोई, उसके आधार पर भी ये क्वेश्चन हल हो जाता है। अब पर्यावरण से जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको देख लीजिए। जैव विविधता मापने के गणितीय सूचकांकों में से कौन सा एक स्थानीय स्तर पर किसी समुदाय के माध्य प्रजाति विविधता को दर्शाता है? जब आप बायोडायवर्सिटी पढ़ते हैं तो उसमें तीन तरह के मापन होते हैं, एक अल्फा, एक बीटा, एक गामा। जो सबसे लोकल किसी एक इन्वायरमेंट की जैविक विविधता को दर्शाता है उसको अल्फा कहते हैं। दो जैविक दो पारितंत्र की जैविक विविधता को कंपेयर करते हुए जो कैलकुलेशन होता है उसको बीटा कहते हैं। और फिर जो पूरे भौगोलिक क्षेत्र को कंसीडर करके उसकी जैव विविधता की मापन करता है उसे हम लोग कहते हैं गामा। तो यहां पूछा गया है स्थानीय स्थानीय स्तर पर, तो स्थानीय स्तर पर अल्फा आता है, ठीक। फिर है अम्ल वर्षा यानी कि एसिड रेन के लिए निम्नलिखित में से कौन से पर्यावरण प्रदूषक उत्तरदायी हैं? कार्बन डाइऑक्साइड और nitrogen. Carbon dioxide acid rain के लिए उत्तरदायी नहीं, नहीं। कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड फिर से आ गया, ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। ओजोन व कार्बन डाइऑक्साइड, ये भी गलत हो गया। अगर कार्बन डाइऑक्साइड एसिड रेन के लिए जिम्मेदार होता तो कार्बन डाइऑक्साइड तो वायुमंडल में है ही, तो हमेशा एसिड रेन ही हो रही होती। और ये तीनों ऑप्शन को हटाते ही चौथा ऑप्शन आपका अपने आप बेचारा निकल के आ जा रहा है, नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड, जिससे तेजाब के रूप में वर्षा होती है, नाइट्रिक एसिड के रूप में बारिश होती है।
गैर वन क्षेत्र में विकसित किए गए निम्नलिखित में से कौन से पादप को भारतीय वन संशोधन अधिनियम 2017 में वृक्षों की परिभाषा से विलोपित किया गया है, यानी कि हटा दिया गया है, हटाया गया है। तो वन संशोधन अधिनियम 2017 सरकार लेकर आई थी, जो नई सरकार सत्ता में आई है, और इस सरकार ने स्थानीय संसाधनों के आधार पर स्थानीय लोगों के आजीविका या उनके इनकम को बढ़ाने के लिए बहुत सारे क्षेत्रों में संशोधन किया। एक क्षेत्र वन भी रहा था और उसमें से बांस को इन लोगों ने बाहर कर दिया, ताकि बांस को वन के क्षेत्र से बाहर करेंगे तो बांस को काटना गैरकानूनी नहीं होगा, और स्थानीय लोग बांस का प्रयोग करके अच्छी अच्छी चीजें बनाते हैं, डालियां बनाते हैं, टोकरी बनाते हैं, कुर्सियां बनाते हैं, फर्नीचर बनाते हैं, जिसकी मार्केट में बहुत सारी बहुत सारी वैल्यू होती है, तो उनकी आजीविका, उनकी इनकम बढ़ सकती है। तो बांस यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन कंपोस्ट के संदर्भ में सही नहीं है? सही नहीं है पूछा है। इनमें जैव निम्नीकरण कचरे का अपघटन गड्ढे में होता है, ये तो ठीक है ना, होता ही है। गड्ढे में आपने पढ़ा होगा कि गड्ढा खोद दीजिए, बचपन में तीसरी चौथी पांचवी क्लास की किताब में आपने पढ़ा होगा, गड्ढा खोल दीजिए, खोद दीजिए, उसमें गोबर और जितने भी कचरे होते हैं आपके घर के सब डाल दीजिए, वो बाद में कंपोस्ट बन के तैयार हो जाता है। तो गड्ढा तो होता ही, ये ऑप्शन सही है। हमें गलत ऑप्शन चूज करना है। इसमें कार्बनिक पदार्थ तथा पोषक तत्व अधिक मात्रा में होते हैं, हाँ ठीक है ये भी। गड्ढों में अपशिष्ट पदार्थों की निम्नीकरण प्रक्रिया को केंचुआ धीमे कर देते हैं। और चौथा है, निम्नीकृत होने वाले पदार्थों में कृषि अपशिष्ट पदार्थ जैसे पशुओं का मलमूत्र, सब्जियों के अपशिष्ट आदि होते हैं, ये भी ठीक है। केचुए उस कंपोजिशन को, मतलब कि उस प्रक्रिया को धीमा नहीं करते हैं भाई, बढ़ा देते हैं, तो तेज कर देते हैं। केचुआ तो चाहिए ही, केचुआ को तो उसमें लोग डालते हैं ताकि वो और तेजी से खाद बनाने का काम करे। तो हमें गलत ऑप्शन चूज करना है, तो गलत ऑप्शन यही हो, हो जाएगा। यही सारे क्वेश्चन थे जो पूछे गए हैं RAS 2018 की परीक्षा में। इन क्वेश्चन पेपर के एनालिसिस से आपको एक अंदाजा लग गया होगा कि राजस्थान के पूछे गए प्रश्न कंसेप्चुअल है, कंसेप्चुअल लगभग 80% और जो प्योर फैक्चुअल है जिसमें डेटा याद करना है वो तकरीबन 20% है। तो हमें अपनी तैयारी करते समय कंसेप्ट प्लस एनालिसिस और इन दोनों के लिए हमें अपनी अंडरस्टैंडिंग पे काम करना पड़ेगा। कंपटीशन अब इतना बढ़ रहा है कि केवल फैक्ट रटने से काम चलने वाला नहीं है, आपको उस फैक्ट की समझ बेहतर करनी पड़ेगी, तब जाकर आप सारे ये क्वेश्चन कर पाएंगे। उम्मीद है कि यह एनालिसिस आपके लिए कुछ हद तक फायदेमंद रहा होगा। इसी तरीके से बाकी प्रश्नों की प्रैक्टिस करते रहिए। फिर मिलेंगे किसी और सीरीज के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।